हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल VeerBuildhouse में एक और नए video लेक्चर साथ। आज के video में हम बात करने वाले हैं, जब हम परचेस करने के लिए जाते हैं या फिर हम किसी भी material का जब ऑर्डर करते हैं तब हमें कौन-कौन सी बातों का जो विशेष बातें होती है और जो क्वालिटी पर्पस से और चेक हमें करना चाहिए वो कौन-कौन सी होती है, ये हम आज के video में बात करने वाले हैं। सीधा हम video में चलेंगे, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लें। kam paise me ghar banaye का 11 नंबर का video है, अगर आपने पहले वाले नहीं देखे तो उन्हें आप अवश्य देख लें। चलिए अब बात करते हैं हम मेन material जो होते हैं वो होते हैं हमारे सीमेंट, सैंड, एग्रीगेट और ब्रिक्स। मैं सबसे बात करूंगा पहले ब्रिक्स के बारे में। ब्रिक्स यानी कि ईंट, ये होती हैं हमारी तीन क्वालिटी की जो विशेष हम यूज़ करते हैं, फर्स्ट क्लास, सेकंड क्लास और थर्ड क्लास। आप इनको किस तरीके से टेस्ट कर सकते हैं? पहली चीज़ तो आपको देखने से ही पता चल जाएगी, या फिर आप ब्रिक्स की जो सीरीज़ है उसे पूरा भी देख सकते हैं तो भी आपको एक आइडिया मिल जाएगा, प्लेलिस्ट में मिल जाएगी सीरीज़। अब देखिए, जब भी हम टेस्ट करने की बात करते हैं तो हमें पहली चीज़ तो ऊपर एक हाइट पर लेकर जाना चाहिए। आप सीरीज़ में देखेंगे तो डिटेल में मिल जाएगा। मैं आपको अभी सामान्य तौर पर एक मोटी बातें बता रहा हूँ। आपको एक हाइट पर लेना है और एक हाइट से आप फेंक देंगे, टूट रही है या नहीं देख सकते हैं आप। ईंटों को तोड़कर देख सकते हैं आप कि बीच में मिट्टी वगैरह तो नहीं है या फिर बड़े पत्थर तो नहीं है। आप उसको किसी भी स्टोन या मेटल वगैरह से आप स्क्रैच करके देख सकते हैं, आप ठोक कर देख सकते हैं आवाज़ें कैसे आ रही हैं, टन टन आवाज़ आ रही है या नहीं। और सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट, आप इसको पानी में डालकर देख सकते हैं। आप खाली एक ब्रिक्स का वेट कर लें, उसके बाद आप पानी में डालें, फिर निकालने के बाद यानी 24 घंटे बाद आप निकालेंगे और फिर आप देख लें कि कितना पानी सोखती है। वाटर एब्जॉर्बेशन टेस्ट कहते हैं इसको। अब जब आप ये देख लेंगे तो आपको अगर 20, 22 एंड 25 ये परसेंट अगर वो पानी सोखती है अपने वेट का तो फर्स्ट क्लास, सेकंड क्लास और थर्ड क्लास होती है क्रमशः। ये होती है हमारी ब्रिक्स के लिए सामान्य सी बातें। अब हम बात कर लेते हैं एग्रीगेट की। एग्रीगेट यानी गिट्टी या कपची बोल सकते हैं आप इसे। जब भी हम अगर मान लीजिए गिट्टी लेते हैं तो हमें दो पार्ट में यानी कि दो टाइप से हमें देखना चाहिए, जिसे हम अगर सामान्य भाषा में कहें तो प्रैक्टिकल या साइट की भाषा में अद्धा और पौना भी कहते हैं। और अगर हम थोड़ा टेक्निकली जाएं तो 10 एम एम एंड 20 एम एम दोनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आपको एक ही टाइप से एग्रीगेट लेकर आना है। 10 एम एम और 20 एम एम आपके होना चाहिए, तो आप जाकर चेक करें। इसके साथ साथ आप बात करेंगे सैंड के बारे में। सैंड ये एक बीच में मैं थोड़ा सा आपको एक इम्पोर्टेंट चीज़ बता देता हूँ। कुछ लोगों के क्वेश्चन होते हैं कि हम स्टोन डस्ट वो यूज़ कर सकते हैं कि नहीं, तो मैं आपको बता दूं जानकारी के लिए कि स्टोन डस्ट भी आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन एक लिमिटेड मात्रा में और स्ट्रेंथ भी उससे कम नहीं होती। और नेचुरल सैंड जो है तो उसकी बात एक अलग ही है। दोनों पर मैं एक video बनाया था, वो आप देख सकते हैं, video में आपको मिल जाएगा स्टोन डस्ट और रिवर सैंड के बारे में।
देखिए, अगर मान लीजिए आप रेत लेने के लिए जा रहे हैं या सैंड, तो आपको सबसे पहले तो देख लेना मॉइस्चर, यानी कि उसमें कितना है, गीला है या नहीं है, गीली तो नहीं है आपकी सैंड रेत। इसके बाद आप उसको हाथों में उठाकर देख सकते हैं, दोनों हाथों से आप रगड़ेंगे, घिसेंगे तो वहाँ पर आपको हाथों में अगर मिट्टी समझ में आती है यानी कि सिल्ट कंटेंट है, आप उसको पानी में डालकर भी इस पर सिल्ट टेस्ट कर सकते हैं। अब इसके बाद हम देखेंगे कि इसकी जगह अगर आप चाहें स्टोन डस्ट तो उससे भी रिप्लेस तो नहीं कर सकते, लेकिन इसमें मिक्स करके आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप कमेंट्स करते हैं तो उस पर भी हम कभी स्पेशल video लेकर आ जाएंगे कि किस तरीके से आपको यूज़ करना है। चलिए अब बात करते हैं हम सबसे इम्पोर्टेंट सीमेंट की। सीमेंट अगर मान लीजिए आप कभी भी लेने के लिए जा रहे हैं तो आप सबसे पहले तो कंपनी देखते हैं। बिल्कुल आपको कंपनी देखना भी चाहिए कि कौन सी कंपनी अच्छी है और जो आपके लोकेशन में कौन सी ऐसी कंपनी जो है अच्छा material प्रोवाइड कर रही है। इसके बाद आपको देखना चाहिए उसमें मैन्युफैक्चरिंग डेट, ईयर और इसमें फ्लाईएश का कितना कंटेंट है अगर पीपीसी है तो। आपको ये चीज़ भी ध्यान रखना चाहिए कि ये पीपीसी है, ओपीसी है। ओपीसी है यानी ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट, पीपीसी यानी पोजोलाना पोर्टलैंड सीमेंट। अब अगर ओपीसी है तो 43 ग्रेड है, 53 ग्रेड है या 33 ग्रेड है, या फिर आप पीएससी भी यूज़ कर सकते हैं, पोजोलोना स्लेक्ट सीमेंट। तो ये आपको देखना है और आपके कंसल्टिंग इंजीनियर जो भी हैं उनसे आपको ये चीज़ समझ लेना है कि हमें कौन सी सीमेंट यूज़ करना है या फिर हमारे स्ट्रक्चर के लिए, हमारे प्रोजेक्ट के लिए कौन सी सीमेंट की रिक्वायरमेंट है, पीपीसी, पीएससी या फिर ओपीसी। ये देख लें आप, इसके बाद ही आप परचेस करें। सीमेंट आप आईएस कोड से भी समझ सकते हैं, इसके बारे में पूरी एक प्लेलिस्ट है, आप प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आपको 0 से लेकर 20 से 22 video मिल जाएंगे, आपको बहुत सारी डिटेल्स वहां पर मिल जाएगी। अब लास्ट आता है हमारा सरिया यानी रिबार। अगर हम सरिया की बात करें तो सरिया जब भी हम खरीदने जाते हैं तो हमें कुछ चीज़ें हैं जो विशेष ध्यान रखना चाहिए। माइल्ड स्टील है, टॉर स्टील है, टीएमटी है, एच वाई एच डी है, टीएमएक्स है, कौन सा है ये एक चीज़, और इसके साथ साथ इसका जो ग्रेड है वो कौन सा है, F E, F E four one five, F E five hundred. तो ये जो चीज़ें हैं ये टेक्निकली चीज़ें हैं थोड़ी सी, तो ये आपको ध्यान रखना चाहिए। इस पर भी मैं video बना चुका हूँ, लेकिन मैं आपको ये चीज़ें बार-बार, अगर मैं एक ही video में ये सारी चीज़ें कंप्लीट करने के लिए बात करूँ कि पूरी चीज़ें अगर मैं आपको डिटेल में बता दूं तो थोड़ा सा video बहुत लंबा हो जाएगा, और ऑलरेडी ये चीज़ें अवेलेबल है चैनल पर, तो दूसरी बार बताने से ज़्यादा कुछ मुझे बेनिफिट समझ नहीं आता। आप वहाँ पर जाएँ तो आपको समझ में आ जाएगा। 500 प्लस video ऑलरेडी अवेलेबल है चैनल पर। अब अगर हम बात करें इन सभी मटेरियल्स को आप ले रहे हैं तो इनकी quality check करें, इनकी गुणवत्ता चेक करें, उसके बाद ही आप परचेस करें। आप चाहें तो टेस्ट सर्टिफिकेट वगैरह भी इनकी ले सकते हैं। हालांकि आपको ब्रिक्स का टेस्ट सर्टिफिकेट नहीं मिलेगा, टेस्ट सर्टिफिकेट सिर्फ दो चीज़ों का मिलेगा, सीमेंट एंड आपको रेनफोर्समेंट या सरिया का। तो ये सारी जो जानकारी है I hope आपको समझ में आई होगी, आपके लिए हेल्पफुल होगी। अगर आपके लिए video हेल्पफुल है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, video को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट video में किसी अन्य टॉपिक के साथ, तब तक के लिए thank you.